एक बंदर रोज एक आदमी के घर आता था और दंगा करता था। कभी कपड़े फाड़ देता, कभी बर्तन ढोता, कभी बच्चों को पीटता। उसने खाने पीने की चीजें भी ले लीं, लेकिन उसके परिवार को कोई शिकायत नहीं थी। लेकिन वे बंदरों से त्रस्त थे। एक दिन घर के कर्ता ने कहा, मैं इस बंदर को पकड़कर निकाल दूंगा। केवल घाघरी का मुंह खुला रह गया था, सब चले गए। बंदर घर में आया। कुछ देर बाद वह कूद कर बाहर आया। जब उसने दबे हुए घड़े में छोले देखे तो वह वहीं बैठ गया। चना निकालने के लिए उसने जार में हाथ डाला और एक।